सीता मडी जेल में अपने माओं के गुनाहों की दस मासूम बच्चे सजा काट रहे हैं इनके जीवनी पर काफी असर पढ़ रहा है और मासूम को मा से दूर किया जाए तो मा के नहीं रहने के भी दर्द सताता है आपको बता दे कि मंडल कारा में कुछ ऐसी महिलाएं हैं जो अपने अपराधों की सजा तो भुगत ही रही है लेकिन इनके साथ छोटी छोटे मासूम बच्चे भी सजा भुगतने को विवस है इन बच्चों को मा से दूर नहीं रखा जा सकता इसनिए ये मासूम भी अपनी मा के अपराधों की सजा भुगत रहे है कोट के गाइडलाइन के अनुसार जेल में बंद महिला बंदियों के साथ उनके 6 साल तक के बच्चों को साथ रखने की अनुमती है हलाकि इन बच्चों की मनोदसा पर जेल के महाल का विपरीत प्रभाव ना पड़े इसने कई तरह की नियम बनाये गये है मिनी जानकारी के नुसार जेल में महिला बंदियों की संचा करीब 90 है जिसमें 10 मासूं बच्चे सामिर हैं जो भी बिना कोई अपराद किये सजा काट रहे हैं जेल में एक महिला सजाय अफ्ता है बाकी विचारा धीन कैदी है इस संबंध में जेल अधिक्चक से फोन पर बातचीत में बताया गया कि इन बच्चों को बौधिक विकास के लिए समय समय पर जेल से बाहर भी भ्रमण कराया जाता है जेल अधिक्षक ने बताया कि पढ़ाई के साथ-साथ जेल के महौल से अलग वातावरण में लाने वा मानसिक विकास के लिए महिला बंदियों के बच्चों को कभी-कभी सहर भ्रमण कराने जेल से बाहर लाया जाता है सहर भ्रमण में बच्चों को जानवर, वाहन, फल, सबजी, बाजार, फूल, पौधे, सहित, आन्यजारूरी वस्तुओं की जानकारी दी जाती है जिससे बच्चे इन सभी चीजों को देख कर पहचान सके क्योंकि जेल के अंदर बच्चों को यह सब देखने के लिए नहीं मिलता है